Grade 7, Second Language Hindi, First Lesson, मेरी भावना या एक सुन्दर कविता है, इस कविता की रचना जुगल किशोर मुक्तार ने की है या एक संकल्प गीत है, इस संकल्प गीत के माध्यम से कभी ने अद्रिश्य परब सत्ता अर्थार्थ परमात्मा से कामना की है वे पहली नजर में तो केवल कवि के हित की बाते और अकांख्षाएं नजर आती है लेकिन जो दरसल उतनी भर है नहीं, यहाँ पर उन्होंने केवल और केवल मानो मात्र के हित का चिंतन यानि उनकी भलाई का चिंतन किया है और उनकी भावना यही है कि प्रत्येक प्राणी मात्र के हिर्दय में मैत्री, करुना और प्रेम की भावना सदैव उमरती रहे और उनका मानना है कि प्रत्येक प्राणी मात्र के हिर्दय में जिस भी दिन ऐसे निर्मल और साथविक भावनाय अर्थार साथविक विचार अपना स्थाई घर बना लेंगे तो वह दिन जो है मानोता के लिए किसी बर्दान से कमना होगा तो इस तरह से उन्होंने इस पाठ प्रवेश के द्वारा अपनी कविता के बारे में उन्होंने बताया है अब चलते हैं कविता की ओर मैत्री भाव जगत में मेरा सब जियों से नित्ति रहे दीन दुखी जियों पर मेरे उरसे करोना स्थ्रोध बहे प्रस्तुत कविता में कवि कहते हैं कि मेरा मन में मैत्री का भाव रहे इस जगत में सब के साथ मेरे मैत्री का यानि दूस्ति का भाव रहे और यह जो भाव है यह सब जीवों के साथ नित्य रहे यानि हमेशा रहे दीन दुखी जीवों पर मेरे उरसे करुना श्त्रोध बहे यहाँ पर कवी कह रहे हैं कि दीन दुखी कौन है दीन दुखी? दीन दुखी अथार्थ जो दुखी है जो दूसरों पर निर्भर है जो अपने लिए कुछ कर नहीं सकते ऐसे जीवों के प्रतिवी मेरे हिर्दय से यानि मेरे उर्ष से करुणा का स्त्रोत बहता रहे यानि दया की भावना जो है वो बहती रहे दुर्जन क्रूर कुमार्ग रतों पर शोब नहीं मुझको आए दुर्जन यानि दुस्ट, क्रूर यानि हिंसक, कुमार्ग रत यानि जो कलत रास्ते पर चलते हैं जो बुरे रास्ते पर चलते हैं ऐसे लोगों के प्रतिवी मेरे मन में क्रोध की भावना कभी न आए साम्य भाव रखो मैं उन पर ऐसी परनिती हो जाए सबके साथ समानता का भाव रखू, मेरा दृष्टिकोन सबके साथ एक जैसा हो, ऐसा बदलाव मेरे भीतर हो जाए, ऐसी परिनिती हो जाए अहंकार का भाव न रखू, नहीं किसी पर क्रोध करू, देख दूसरों की बढ़ती को कभी न इर्श्या भाव धरू हाँ पर कभी कहते हैं कि मेरे मन में हमेशा निर्मल और सात्विक विचार पनबते रहे, मेरे मन में कभी भी किसी के भी प्रती अहंकार की भावना न रहे, और नहीं मैं कभी किसी पर क्रोध करू, दूसरों की बढ़तरी और दूसरों की तरक्की को देख कर, मेरे मन में कभी भ इर्शया की भावना उत्पन ना हो इर्शया यानी इगो रहे भावना ऐसी मेरी सरल सत्य व्यवहार करो यहां पर कवी कहते हैं कि मेरी भावना सबके प्रतिक कैसी होनी चाहिए सरल और सत्य ऐसा व्यवहार हमेशा दूसरों के साथ रहे बने जहां तक इस जीवन में औरों का उपकार करूँ जहां तक संभव हो सके मैं हमेशा दूसरों की मदद करता रहूं दूसरों की भलाई करता रहूं और उनका उपकार करता रहूं गुनी जनों को देख हरदय में मेरे प्रेम उमड आये बने जहां तक उनकी सेवा करके यह मन सुख पाये गुनी जन यानि जो पड़े लिखे जो बुद्धि जीवी लोग है उनकी प्रती भी मेरे हरदय में सदै प्रेम की भावना उमडती रहे मेरे मन में उनकी प्रती कभी भी इर्षय की भावना उत्पन ना हो बने जहां तक उनकी सेवा करके यह मन सुख पाये जहां तक संभा हो सके मैं हमेशा नित्य में उनकी सेवा करता रहूं और मेरे मन को सुख प्राप्त होता रहे हो नहीं कृतग्न कभी में द्रोहन मेरे उर आये, गुन ग्रहन का भाव रहे नित दृष्टिन दोशो पर जाये हो नहीं कृतग्न, कृतग्न का अर्थ होता है उपकार ना मानने वाला, अर्थार्थ अंग्रेटफुल और थैंकलस मैं कभी भी किसी के भी प्रती थैंकलस उपकार ना मानने वाला कभी न बनूँ, सब सदेव सबके साथ एक जैसा व्यवहार करूँ और मेरे मन में द्रोह यानि हिंसक प्रवृति यानि हिंसा की भावना, अप्राथ की भावना कभी भी न आये मैं सबके साथ एक जैसा समानता का भाव रखू, गुन ग्रहन का भाव रहे नित द्रिश्टी न दोषो पर जाए मेरे मन में सदेव गुनों को ग्रहन करने की हि भावना रहे और मैं उनके दोषों पर कभी न द्रिश्टी न रखू उनके दोशों पर कभी न दृष्टी फेरूम है कभी भी हमें सदैव दूसरों के गुणों को ही ग्रहन करने की कुशिश करनी चाहिए ना कि उनके दोशों पर उससे क्या होगा अगर हम उनके दोशों पर अपने दृष्टी फेरेंगे तो हमारे भी मन में उनके प्रती फिर से वही क्रोध और वही अहंकार की भावना हमें भी उत्पन हो सकती है इसलिए सदैव हमें गुनों को ग्रहन करने की ही भावना रखनी चाहिए कोई बुरा कहे या अच्छा लक्ष्मी आए या जाए लाखो वर्षों तक जियूं या मृत्यूं आज ही आजाए ऐसी भी स्थिति में मैं हमेशा सबके साथ एक जैसा व्योहार करूं सबके साथ समानता का व्योहार रखूं अथवा कोई कैसा ही भाई या लालच क्यों न देने आए तो भी न्याय मार्क से मेरा कभी न पग डिगने पाए कोई कैसा ही भाई या लालच क्यों न मुझे देने आए तब भी मेरा मन और मेरे कदम न्याय मार्क से विचलित न हो मेरे कदम कभी भी पीछे ना हट पाए होकर सुख में मगन न फूले दुख में कभी न घवराए परवत नदी शम्षान भयानक अठवी से नहीं भैखाए यहाँ पर कभी कह रहें कि सुख आने पर ना हमें जादा खुश होना है और ना ही दुख में कभी घवराना है प्रत्येक स्थिती में चाहे परिस्थिती कैसी भी क्यों ना हो चाहे परिस्थिती सही या गलत हर परिस्थिती में हमारा मन और हमारा व्योहार एक जैसा होना चाहिए परवत नदी शम्शान और भयानक अठवी अर्था जंगल इन सबसे मैं कभी ना डरूं रहे अडोल अकंप निरंतर यह मन द्रड़तर बन जाए इस्ट वियोग अनिष्ठ योग में सहन शीलता दिखलाए यहाँ पर कभी कह रहे हैं कि मेरा मन अडोल अकंप निरंतर रहे और मेरा मन द्रड़तर बन जाए अडोल का अर्थ होता है अडोल यानि अटल अडिक जिसे इम्मुवबल की कहते हैं मेरा मन हमेशा स्थिर रहे और मेरा मन मजबूत बना रहे चाहे परिस्थिती कैसी भी क्यों न हो मेरा मन हमेशा मजबूत रहे इस्थ वियोग और अनिष्थ योग में सहन शीलता दिखलाए इस्ठ वियोग अर्थार्थ किसी प्रिय का वियोग या फिर किसी उपलब्दी का मिलते मिलते रह जाना और अनिष्ठ योग ना चाहते हुए भी कुछ अहित कर घड़ जाना विशम सिती में पढ़ जाना या फिर अंचाहा संकट का गले में पढ़ना चाहे परिस्थिती कैसी भी क्यों न हो चाहे कोई अंचाहा संकट क्यों न मेरे सामने आ जाए तब भी मैं अपनी सहनशिलता को कभी भी अपने साथ न छोड़ू हमेशा मैं सहनशिल रहूं और सहनशिलता की भावना द्वारा मैं हर एक परिस्थिती पर विजय प्राप्त कर सकूँ सुखी रहे सब जीव जगत के कोई कभी न घबराए बैर पाप अभिमान छोड जग नित्य नए मंगल गाए यहाँ पर कभी कह रहे हैं कि इस जगत के सारे जीव सुखी रहे कोई कभी किसी से भी न घबराए बैर पाप अभिमान बैर यानि शत्रूता पाप अभिमान यानि घमन इन सारे विकारों को छोड़ कर जगत में यानि संसार में नित्य नए मंगल गाते रहे घर घर चर्चा रहे धर्म की दुश्क्रत दुश्कर हो जाए हर एक घर में सिर्फ और सिर्फ धर्म की चर्चा हो जिससे की दुश्करत भी दुश्कर हो जाए अर्थार्त न करने योगी या फिर अहित्कर कार्य करना जब कठिन हो जाए उसे कहते हैं दुश्करत दुश्क अगर हर एक घर में दर्म की चर्चा हो, तो इससे अहितकर कारी करना चटिन हो जाता है, तो ऐसी स्थिती हमेशा के लिए बन जाए. ज्यान चरित उन्नत कर अपना मनुट जनम फल सब पाए मतलब हर एक मनुश्य अपने ज्यान और अपने चरित्र को उन्नत कर उसे बढ़ा कर इस मनुश्य जनम का फल पूर्ण रूप से प्राप्त कर सके अगर हम अपने ज्यान और अपने चरित्र को पूरी तरह से उन्नत करेंगे उसे बढ़ाने की कोशिश करेंगे तब हमें निश्चित रूप से सफलता मिल सकती है और हम अपने जीवन में काम्याव हो सकते और यही नहीं हमें अपने मनुशित जनम का पूरा-पूरा पोनफल भी प्राप्त हो सकता है धन्यवाद